नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NewsroomPost में। मेरे साथ मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और मेरे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी अश्विनी पाठक। एक बहुत बड़ी खबर अभी अभी आई है कुछ देर पहले कि Rahul Gandhi, जो Congress पार्टी के पूर्व अध्यक्ष हैं, विपक्ष का देश में सबसे बड़ा चेहरा माना जा, चेहरे भी माने जाते हैं, और लेकिन उनको जुड़ी जो सबसे बड़ी खबर इस वक्त आई है वो ये है कि उनकी संसद की सदस्यता खत्म कर दी गई है, यानी कि अब Rahul Gandhi मौजूदा सांसद से पूर्व सांसद बन गए हैं। जी हाँ, ये पूरा मामला कल जिस तरीके से SuratCourt का जो फैसला आया था, सूरत की सेशंस कोर्ट ने फैसला सुनाया था, दो साल की सजा Rahul Gandhi को दी गई थी। उसके अलावा उन्हें हालांकि बाद में जमानत जरूर मिल गई, लेकिन जो नियम है उसके मुताबिक ये हुआ है कि दो साल की सजा जो कोई विधायक या सांसद किसी को अगर दी जाती है कोर्ट की तरफ से, या फिर दो साल या उससे ज़्यादा की सज़ा मिलती है, तो जो सदस्यता होती है किसी भी विधायक या सांसद की वो स्वतः ही रद्द हो जाती है, वो अयोग्य मानी जाती है। तो हालांकि एक पेच इसमें यह भी है कि कल जो कोर्ट का फैसला आया था उसमें एक महीने का तीस दिनों का समय Rahul Gandhi को दिया गया था ऊपरी अदालत में अपील करने के लिए, लेकिन फिर अगले ही दिन यानी कि आज जो है वो खबर ये आई है कि Rahul Gandhi की सदस्यता लोकसभा स्पीकर की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया उसके मुताबिक रद्द कर दी गई है और अब वो एक सांसद के तौर पे अयोग्य हो चुके हैं और पूर्व सांसद हो चुके हैं। तो अश्विनी, जैसा कि हम देख रहे हैं कि Rahul Gandhi की संसद सदस्यता को खत्म कर दिया गया है और इसके साथ ही वो अब चुनाव लड़ने के लिए भी अयोग्य हो जाएंगे। आने वाले छह साल उनके लिए, उनके जो राजनीतिक करियर है उस पर एक तरीके से फुल स्टॉप लगाने वाली बात है। तो जब फुल स्टॉप लग जाएगा तो लेकिन Rahul Gandhi की तरफ से अगर हम बात करें, उनके नज़रिए से देखें तो उन्होंने तीस दिनों का समय मांगा था, लेकिन फिर भी इसके बाद भी जब सस्पेंड हो गई थी सज़ा, वहां पे बीच में ही उसको स्थगित किया गया था सज़ा को, तो फिर स्पीकर की तरफ से इस तरीके से डिस्क्वालिफिकेशन क्यों किया गया है?
नहीं, इसकी मांग लगातार मतलब विपक्षी पार्टी जो जो सत्ता पक्ष की जो पार्टी है बीजेपी की तरफ से की जा रही थी कि अगर उनको दो साल की सज़ा हुई है तो वैसे ही वो डिस्क्वालीफाई हो गए, जो कानून है। और सबसे बड़ी बात यह है प्रशांत, इस कानून को Congress सरकार ही लेकर आई थी, जिसका ऑर्डिनेंस को Rahul Gandhi ने सबके सामने एक बार फाड़ दिया था कि इसका विरोध कर रहे थे। और उस समय मनमोहन सिंह जो मुख्यमंत्री मतलब प्रधानमंत्री थे वो विदेशी दौरे पर थे, वो अमेरिका दौरे पर थे, उस समय उन्होंने ये कानून की जो प्रति थी उसको फाड़ा था और इसका विरोध जताया था। देखिए, ये कानून के तहत अगर कोई भी सांसद या जनप्रतिनिधि दो साल या दो साल से अधिक के लिए सजा पाता है किसी भी न्यायालय से, तो उसकी सदस्यता रद्द कर दी जानी तय है। और इससे पहले भी आपने देखा होगा लालू प्रसाद यादव, आजम खां, कई लोगों पे ये कानून लागू हुआ और उनकी जो सदस्यता थी उसको ख़त्म कर दिया गया। और Rahul Gandhi के साथ भी यही हुआ है। हालांकि अभी जो कहा जाता है कि Rahul Gandhi हाई कोर्ट जा सकते हैं, मतलब सेशन कोर्ट के जो आदेश है उसके लिए मजिस्ट्रेट मतलब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जा सकते हैं या हाई कोर्ट वगैरह कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन उनके लिए जो एकदम अचानक आज का दिन था, पूरी Congress की रणनीति थी, देश भर में जगह-जगह प्रदर्शन Congress ने तय कर रखे थे, अलग-अलग जगह पर जो Congress के नेता हैं वो इसका विरोध कर रहे थे Rahul Gandhi को जो सजा हुई है। और खुद विपक्ष के तमाम सांसद जो है पार्लियामेंट से लेकर विजय चौक तक मार्च कर रहे थे, तमाम विरोध प्रदर्शन दर्ज करा रहे थे और उसी बीच ये खबर आई कि राहुल गांधी अब सांसद नहीं रहे हैं और उनकी सदस्यता रद्द कर दी गई है। तो सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि ये कानून कांग्रेस की सरकार में ही लाया गया था, जिसका राहुल गांधी ने विरोध भी किया था और उसके बाद तमाम जो नेता हैं उनकी सदस्यता इस कानून के तहत रद्द की गई। अब राहुल गांधी भी खुद इसके तहत आए हैं और सबसे बड़ी बात यह है प्रशांत कि इसमें दो साल की जो सज़ा का प्रावधान है उसके बाद भी छः साल ऐड होते हैं, जिसमें वो अयोग्य घोषित हैं किसी भी चुनाव को लड़ने के लिए। तो यानी कि 2024 का जो लोकसभा चुनाव होना है उसमें भी राहुल गांधी नहीं पार्टिसिपेट कर पाएंगे। और कांग्रेस का जो मुख्य चेहरा माने जा रहे थे कि देखिए सोनिया गांधी की जो हालत है, उसकी उनके जो स्वास्थ्य रहता है उसकी वजह से अटकलें लगाई जा रही हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव में वो नहीं लड़ेंगी और उन्होंने इस तरीके की थोड़े बहुत अपनी पार्टी के नेताओं को स्पष्ट तौर पे बता भी दिया है। लेकिन अब राहुल गांधी भी जो चुनाव नहीं लड़ सकेंगे तो कांग्रेस के पास क्या विकल्प होगा? और विपक्ष का चेहरा राहुल गांधी बनकर उभर रहे थे। तमाम जो राजनीतिक पार्टी हैं, कुछ लोग नकार भले रहे थे लेकिन कहीं ना कहीं उनको इस समय समर्थन मिल रहा था। उन्होंने जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी का विरोध किया तो उनको जो है वर्चस्व मिला था।
इसमें इसमें <clears throat> इसमें बहुत सारे सवाल और बहुत सारे पेच हैं अश्विनी, इसलिए क्योंकि ये मामला बहुत बड़ा है अपने आप में और अब जैसे ही ये खबर सामने आई है तो उसके बाद और भी 2024 का चुनाव भी है और तमाम उससे पहले राज्यों के जो विधानसभा चुनाव भी हैं, तो सवाल बहुत बड़े-बड़े उठेंगे। लेकिन विपक्ष का चेहरा कौन होगा ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है जो अब उठेगा। लेकिन जो सबसे पहला सवाल इस पूरी कड़ी में आता है वो ये है अश्विनी कि साल 2013 में जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था उसी के तहत ये प्रावधान है कि कोई भी जनप्रतिनिधि जिसको दो साल या उससे ज्यादा की सजा दी जाती है किसी भी अदालत की तरफ से, तो फिर उसकी सदस्यता को रद्द मान लिया जाता है, वो अयोग्य करार हो जाता है। लेकिन इसके साथ ही अपनी इस रूलिंग में सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि अगर उस सजा के खिलाफ जनप्रतिनिधि ऊपरी अदालत में अपील करता है तो फिर यह नियम उसके ऊपर लागू नहीं होगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह साथ ही साथ इस ऑर्डर में यह भी कहा था। राहुल गांधी ने कल हमने देखा कि जो उन्होंने मोदी सरनेम को लेकर टिप्पणी 2019 में कर्नाटक में की थी, उसको लेकर उनके खिलाफ फैसला कल सुनाया गया था। लेकिन यहां पर अश्विनी सवाल यह है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में पहले ही कहा है कि यह नियम उनके ऊपर लागू नहीं होगा अगर कोई ऊपरी अदालत में अपील करने के लिए समय मांगता है, और वही काम राहुल गांधी ने किया, तो फिर उनके ऊपर यह नियम लागू क्यों नहीं किया गया?
नहीं प्रशांत, सबसे पहली बात यह है कि राहुल गांधी की तरफ से अभी तक ऊपरी अदालत में अपील नहीं की गई है और उससे पहले ये मतलब उनकी सदस्यता को रद्द कर दिया गया, तो ये एक तौर पर उनको झटका सा लगा है क्योंकि उनको अपील करने का मौका नहीं मिला, जबकि कोर्ट ने तीस दिनों का समय दिया था, वो अपील कर सकते थे। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस इस मुद्दे को राजनीति में भुनाना चाहेगी और जो तमाम विपक्ष के नेता हैं वो राहुल गांधी के साथ इस मुद्दे को लेकर खड़े होंगे।
और अगर विपक्ष के नेता के तौर पे बात करें तो प्रशांत, आपने तमाम चुनावों की बात की, 2024 के लोकसभा चुनाव तो बहुत दूर है, उससे पहले विधानसभा चुनाव होने हैं कई राज्यों में, और अब अगर उनकी सदस्यता रद्द हो गई है तो wayanad में भी चुनाव होगा, क्योंकि अगर कोर्ट, अगर वो सुप्रीम कोर्ट भी जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, अगर उनकी सदस्यता रद्द कर दी गई है, उस पर अगर स्टे नहीं लग पाता है, जो कि संभव नहीं लगता है, तो wayanad में भी चुनाव होना है। और कांग्रेस में सबसे जो प्रमुख रहा है गांधी सरनेम या गांधी परिवार के जो सदस्य रहे हैं, उनकी तरफ से कौन होगा जो कांग्रेस में आएगा, चुनाव लड़ेगा? क्या प्रियंका गांधी मैदान पे आएंगी या प्रियंका गांधी जो मुख्य राजनीतिक धारा से अलग रहती हैं, यानी कि इलेक्शन नहीं लड़ती हैं, तमाम किसी पद को नहीं लेती हैं, तो वो पिछले चुनाव में आपने देखा यूपी में वो राष्ट्रीय महासचिव बनी, और उसके बाद अब जो चुनाव है क्या वो इस बार मैदान में उतरेंगी और क्या wayanad से राहुल गांधी की जगह वहाँ से इलेक्शन लड़ेंगी, या सोनिया गांधी अगर इलेक्शन नहीं लड़ती हैं उनकी सीट से कौन चुनाव लड़ने जा रहा है? तमाम कांग्रेस के लिए एक बड़ा सवाल है और कांग्रेस के अंदर भी घमासान मचा हुआ है। तमाम जिस तरीके से आपने देखा कांग्रेस लगातार सुबह से विरोध कर रही है, तमाम कांग्रेस के सांसद, विपक्षी सांसदों का राहुल गांधी को साथ मिल रहा है, अखिलेश यादव ने राहुल गांधी के समर्थन में बात कही है। तो इस समय जो माहौल है वो राहुल गांधी के फेवर में था और 2024 के इलेक्शन में कांग्रेस को भी उम्मीद दिखने लगी थी कि राहुल गांधी के नेतृत्व में हो सकता है चुनाव लड़ा जाए और मोदी और बीजेपी की जो सरकार है उसको राहुल गांधी जो का जो चेहरा है वो टक्कर दे पाए। लेकिन अब ये सवाल है कि 24 में तो राहुल गांधी खुद इलेक्शन नहीं लड़ पाएंगे।
जी बिल्कुल, 24 में राहुल गांधी इलेक्शन नहीं लड़ पाएंगे और जो कोर्ट का फैसला आया उसके मुताबिक उन्हें 2 साल तक की सज़ा दी गई थी, जिसका जो असर है बहुत बड़ा एक असर देखने को आज मिला है कि कांग्रेस का जो चेहरा थे, जो विपक्ष का एक बड़ा चेहरा थे राहुल गांधी, उनकी सदस्यता रद्द कर दी गई है। और जिसकी बात अश्विनी ने भी कही कि जो अध्यादेश 2013 में तत्कालीन मनमोहन सरकार की तरफ से लाया गया था, जिसमें यह कहा गया था कि जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जो अभी हमने जिसका जिक्र किया अपनी बातचीत में, उस सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को निष्प्रभावी करने के लिए वो अध्यादेश लाया गया था और उस अध्यादेश की खूबियां बताने के लिए 24 सितंबर 2013 की वो तारीख थी जब कांग्रेस की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई थी और उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में राहुल गांधी ने उस अध्यादेश को फाड़कर फेंक दिया था, जो तस्वीरें आप सभी ने देखी थी और जो बहुत उस वक्त चर्चा का विषय भी बनी थी। तो जो उनकी पहले की करनी थी, जो उनके पूर्व के, हम ये कह सकते हैं कि जो पहले का उनका कोई एक कर्म था राहुल गांधी का, वो आज उनके सामने आ गया है। अगर वो अध्यादेश लागू हुआ होता तो अश्विनी आज राहुल गांधी संसद सदस्य होते, सांसद होते।
राहुल ही नहीं, तमाम जो सांसद हैं और विधायक हैं उनके ऊपर जो जो कानून लागू हुआ और उनकी सदस्यता रद्द हुई, तो वो कहीं ना कहीं आज संसद या कहीं ना कहीं किसी भी सत्र का हिस्सा होते।
जी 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 उस वक्त उस वक्त एक महत्वपूर्ण जानकारी यह भी है कि उस वक्त लालू प्रसाद यादव जो मनमोहन सरकार का ही हिस्सा थे, चारा घोटाले में उनके केस की सुनवाई होने वाली थी और उनको सजा सुनाई जाने वाली थी, इसलिए उनको राहत देने के लिए मनमोहन सरकार उस अध्यादेश को लेकर के आई थी।
बिल्कुल प्रशांत, और उस अध्यादेश के बाद से तमाम सांसदों की जो सदस्यता रद्द कर दी गई है। देखिए, कांग्रेस को कहीं ना कहीं कांग्रेस ने खुद ही डुबाया है। एक बयान में मैं सुनना था कि राहुल गांधी पंजाब के किसी रैली में लोग बोल रहे थे, जो कांग्रेस के नेता वो जिक्र कर रहे थे, या पंजाब के इलेक्शन के दौरान ये जिक्र हुआ था कि कांग्रेस को केवल कांग्रेस ही हरा सकती है। तो कहीं ना कहीं आपने देखा होगा पिछले लोकसभा चुनाव में या उससे पहले यूपी के चुनाव में तमाम इस तरीके के जो बयान दिए गए प्रधानमंत्री मोदी को लेकर, चौकीदार चोर है लेकर, सुप्रीम कोर्ट की जो राहुल गांधी ने सुप्रीम कोर्ट को कोट किया था, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कुछ नहीं कहा था। उस समय भी अवमानना में राहुल गांधी दोषी दिए, हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने उनको बिना शर्त माफ़ी मांगने के पर माफ़ कर दिया गया था, लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस को जो कांग्रेस के बयान है वो लेकर कहीं ना कहीं डूबते रहे हैं। और इस बार राहुल गांधी के साथ भी यही हुआ है, जिस बयान को उन्होंने कहा था कि प्रधान जितने भी चोर हैं उनके सरनेम मोदी क्यों हैं, तो कहीं ना कहीं उसको लेकर जो पूरा मामला बना और गुजरात में उनके खिलाफ केस दायर हुआ और उसका नतीजा निकला कि राहुल गांधी को अपनी संसद सदस्यता से हाथ धोना पड़ा।
जी बिल्कुल, राहुल गांधी की जो सदस्यता है वो समाप्त हो चुकी है, ख़त्म हो चुकी है। एकमात्र जो पद उनके पास था वो सांसद का ही पद था। इससे पहले वो कांग्रेस अध्यक्ष थे, लेकिन फिर उसके बाद कुछ वक्त तक अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी रहीं, फिर मल्लिकार्जुन खड़गे अब मौजूदा वक्त में अध्यक्ष हैं। लेकिन राहुल गांधी का जो सियासी करियर है अश्विनी, उसको लेके एक आखिरी सवाल मैं आपसे यही लेना चाहूँगा। एक तो कि राहुल गांधी का सियासी करियर अब आप यहाँ से और आगे भविष्य में क्या देखते हैं, प्लस दूसरी बात, विपक्ष का चेहरा अब बड़ा कौन होगा?
देखिए प्रशांत, ये तो एक बड़ा सवाल है क्योंकि ममता बनर्जी और मतलब बी आर एस तमाम जो नेता हैं, अखिलेश यादव हैं, वो उनसे मुलाकात कर रहे हैं, तमाम के सी आर से वो मुलाकात कर रहे हैं, अलग अलग चेहरे जो है अलग अलग फ्रंट तैयार होने हैं। इधर बिहार से जो चुनाव मतलब आवाज़ उठ रही है, नीतीश कुमार प्रधानमंत्री पद के चेहरे हो सकते हैं। तो विपक्ष अभी खुद एकजुट नहीं है और कोई चेहरा उनके पास है नहीं। हालांकि कांग्रेस इस बात को प्रपोज कर रही थी कि राहुल गांधी उनके नेता हैं, आपने देखा होगा अलग अलग मुद्दों पर, और उनको बचाव के लिए कैसे मल्लिकार्जुन खड़गे या भले ही मल्लिकार्जुन खड़गे वहाँ पर कांग्रेस के अध्यक्ष बन गए हों, लेकिन जैसे आपने कई बार देखा होगा कि राहुल गांधी स्पीच दे के आते हैं तो राष्ट्रीय अध्यक्ष पार्टी के जो हैं वो खुद खड़े हो जाते हैं उनके सम्मान में। तो इस तरीके का आपने और अन्य किसी पार्टी में नहीं देखा होगा कि योगी आदित्यनाथ या कोई जेपी नड्डा स्पीच दे के आते हैं तो मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री मोदी खुद खड़े हो जाते हैं। इस तरीके का माहौल हमें देखने को नहीं मिलता है, या राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा खुद खड़े हो जाते हों। लेकिन कांग्रेस में कहीं ना कहीं चेहरा राहुल गांधी ही थे और यही वजह है कि प्रियंका गांधी इस तरीके से आगे नहीं आई। उन्होंने खुद को एक या दो राज्यों में समेट कर रखा, क्योंकि जो राहुल गांधी हैं वही कांग्रेस का चेहरा है और भविष्य भी वही है। इस तरीके का कांग्रेस कहीं ना कहीं होता नजर।
कुछ दिन पहले कुछ दिन पहले अश्विनी प्रमोद कृष्णम ने भी कहा था कि प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के तौर पे कांग्रेस को राहुल गांधी की बजाय प्रियंका गांधी का चेहरा आगे रखना चाहिए, क्योंकि राहुल गांधी तो तपस्वी बन चुके हैं भारत जोड़ो यात्रा के बाद। तो क्या आप उस परिप्रेक्ष्य में इसको कैसे देखते हैं कि प्रियंका गांधी को आगे करने के लिए कहीं राहुल गांधी को सियासी तौर पर तो नहीं बैकफुट पे धकेला जा रहा कुछ ऐसा?
नहीं नहीं प्रशांत, सही बात यह है कि कांग्रेस के पास विकल्प नहीं है। प्रियंका गांधी अगर गांधी परिवार के पास बात करें विकल्प की तो प्रियंका गांधी ही हैं। 2024 के इलेक्शन में अगर सोनिया गांधी के स्वास्थ्य की वजह से वो चुनाव नहीं लड़ती हैं, राहुल गांधी अयोग्य घोषित कर दिए गए हैं, तो अब प्रियंका गांधी का ही एक चेहरा है, क्योंकि मेनका गांधी और वरुण गांधी तो भारतीय जनता पार्टी में हैं। हालांकि वो उनके पार्टी से मतभेद भले चल रहे हों, लेकिन इतने भी नहीं है कि वो कांग्रेस में शामिल हो जाएं और इस मतलब दोनों परिवार एकजुट होकर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ चुनाव लड़ें, ऐसा भी अभी तो देखने को नहीं मिला, लेकिन भविष्य में क्या हो सकता है, राजनीति है, इसमें कुछ कह नहीं सकते। दूसरी बात प्रशांत, आपने कही थी राहुल गांधी के पॉलिटिकल ग्राफ की कैसे बढ़ रहेगा या आगे चल के उनका करियर क्या होगा, तो मुझे तो ये हमेशा से घटता हुआ नज़र आया है कि राहुल गांधी सांसद बने, सत्ता में थी उनकी पार्टी, कोई भी पद ले सकते थे, लेकिन सांसद रहे, उनकी बाकायदा उनकी हुकूमत चलती थी कहा जाता है, क्योंकि फैसले जो है गांधी परिवार ही लेता था, ऐसा भी बोला जाता है। लेकिन उसके बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, तमाम चुनाव उनके नेतृत्व में कांग्रेस ने लड़े, लेकिन उस तरीके से सफलता नहीं मिली तो उनको निराशा लगी और उन्होंने अध्यक्ष पद छोड़ा। तमाम उन उनके या उनके करीबियों पर अलग अलग जो उनके करीबी थे और जो पूर्व नेता जो कह सकते हैं सोनिया गांधी के या राजीव गांधी के समय से जो नेता कांग्रेस पार्टी से जुड़े रहे, उनके बीच मतभेद भी सामने आए। राहुल का गुट एक अलग तैयार हुआ, युवा नेता वाला, और एक कांग्रेस का जो बुजुर्ग कह सकते हैं पुराने लीडर्स हैं उनका एक गुट तैयार हुआ था। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस में भी मतभेद थे, जो युवा लीडर्स हैं वो राहुल की तरफ अपना पक्ष रखते थे, जबकि राहुल गांधी के तमाम बातों का जो विरोध उनके जो मतलब जो नेता थे वो करते रहे हैं। और उसके बाद अब अगर देखें तो वो सांसद भी नहीं रहे, राष्ट्रीय अध्यक्ष, फिर उसके बाद आप सांसद तो थे, तमाम चुनाव आप कांग्रेस का मेन चेहरा थे, लेकिन अब कांग्रेस किस तरीके से उनको लाती है और क्या राहुल गांधी अब खुलकर भारतीय जनता पार्टी, प्रधानमंत्री मोदी या विपक्ष के नेता के तौर पर उभर के आते हैं, एक अवसर भी है उनके पास, क्योंकि ना वो अब संसद सदस्य हैं, ना उनके पास कांग्रेस में कोई पद है, तो वो लगातार अब कैंपेन कर सकते हैं कांग्रेस के लिए। और अब इस समय मुख्य चेहरा भी विपक्ष का वो राहुल गांधी बनते नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वो विरोध कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी पर जो तमाम आरोप लगाते हैं, हालांकि वो कितने सच हैं उस पर तो समय आने वाली बात ही पता चलेगी। और राहुल गांधी किस तरीके से क्या विपक्ष के नेता के तौर पर उभर पाएंगे ये भी देखने को मिलेगा। लेकिन हाँ, ये बात कह सकते हैं कि इस समय जो माहौल है वो राहुल गांधी के पक्ष में जा सकता है। तमाम विपक्ष के जो लीडर्स हैं वो उनको समर्थन दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये राहुल के लिए एक पॉजिटिव पॉइंट भी हो सकता है कि वो एक बड़े नेता के तौर पर उभरे। और पिछले कुछ दिनों से आपने देखा होगा वो एक सीरियस नेता के तौर पर खुद को प्रेजेंट कर रहे हैं, तमाम जो बयान दे रहे हैं और स्पीच वो जिस तरीके से दे रहे हैं, हालांकि बीच बीच में उनके एक छोटे मोटे जो बयान आते रहते हैं वो चर्चा का विषय बने रहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं राहुल गांधी भी कुछ खुद को सीरियस नेता के तौर पर प्रेजेंट करने वाले हैं? और आगे चल के क्या विपक्ष, पूरा विपक्ष एकजुट होकर राहुल गांधी को स्वीकारेगा कि हमारे नेता जो हैं राहुल गांधी होंगे, या आने वाले चुनाव में हम राहुल गांधी के नेतृत्व में पूरा विपक्ष एकजुट होकर चुनाव लड़ेगा?
बिल्कुल बिल्कुल, सवाल तो देखिए बहुत सारे हैं और राहुल गांधी की अयोग्यता जो करार दी गई है उसने भी अपने आप में बहुत सारे सवाल अब खड़े कर दिए हैं। 2023 में अभी कर्नाटक है, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ तमाम राज्यों के चुनाव हैं, उसके बाद लोकसभा का जो समर है वो होगा। लेकिन <clears throat> इस सब के बीच में जो ये राहुल गांधी को लेकर अब फैसला दिया गया कोर्ट की तरफ से, फिर उसके बाद स्पीकर ने उनको अयोग्य घोषित कर दिया है तो सदस्यता चली गई है। ऐसे में बड़ा सवाल अब यही है कि राहुल गांधी अभी तक ये कहते आ रहे थे, जो उन्होंने लंदन में कहा कि मेरा माइक बंद कर दिया जाता है, जब मैं बोलना शुरू करता हूं तो संसद में मुझे बोलने नहीं दिया जाता, मेरे माइक को बंद कर दिया जाता है, विपक्ष की आवाज को दबाया जाता है। तमाम बातों को लेकर राहुल गांधी अभी तक बीजेपी की तरफ से विरोध झेल रहे थे, लेकिन अब जब उनकी सदस्यता खत्म हो गई है तो राहुल गांधी क्या इसी विक्टिम कार्ड को आ-, आगे खेलना अभी जारी रखेंगे जैसा कि एक राजनेता करता है, या फिर विपक्ष के एक नेता के, एक परिपक्व नेता के तौर पर वो व्यवहार करेंगे, ये भी देखने वाली बात होगी। लेकिन सवाल बहुत सारे हैं और अभी उनका जवाब तलाशने में कहीं ना कहीं समय जरूर लगेगा। फिलहाल हमारे साथ इस पेश, खास पेशकश में इतना ही। फिर मिलेंगे आपसे किसी और इसी तरह की बड़ी खबर के साथ, उसकी चर्चा और उसके विश्लेषण के साथ। लेकिन तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।